आज का हमारा स्टडी टॉपिक है Doji candlestick pattern. ये पैटर्न एक सिंगल candlestick pattern है। एक परफेक्ट डोजी कैंडल का रियल बॉडी नहीं होता है, मतलब ओपन और क्लोज सेम प्राइस पर होता है। लेकिन प्रैक्टिकली बात करूँ तो माइनर सा रियल बॉडी होने पर भी उसे डोजी कैंडल ही माना जाता है। इस डोजी कैंडल का अपर और लोअर शैडो का साइज एंड पोजीशन के हिसाब से डोजी कैंडल को फोर टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। First standard doji, second long leg doji, third dragon fly doji and fourth gravestone doji. और सभी प्रकार डोजी बनने का पीछे जो साइकोलॉजी और उसको ट्रेड करने का स्टाइल अलग अलग है, जो हम एक एक करके समझेंगे। फर्स्ट देख लेते हैं स्टैंडर्ड डोजी को। ये कैंडल ओपन होते ही थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फाइनली ओपन प्राइस या फिर उसके बहुत ही आसपास क्लोज हो जाता है। और ऐसा भी हो सकता है कि ओपन होते ही फास्ट थोड़ा नीचे आता है, फिर थोड़ा ऊपर जाता है, फिर फाइनली ओपन प्राइस या फिर उसके बहुत ही आसपास क्लोज हो जाता है। इस टाइप का डोजी का जो अपर और लोअर शैडो रहता है वो ऑलमोस्ट इक्वल होता है। और इस टाइप का डोजी का हाई और लो का जो डिस्टेंस है वो अपना प्रीवियस कुछ कैंडल का कंपेयर में छोटा होता है। तो अब सवाल है इस डोजी कैंडल के आधार पर हम ट्रेड कैसे करें। तो उसके लिए आपको इस कैंडल का बढ़ने का पीछे बायर्स और सेलर्स का जो साइकोलॉजी है वो समझना पड़ेगा। तो इस पूरा कैंडल सेशन में क्या हुआ देखिए, यहाँ पर ना तो बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा पाया, ना ही सेलर्स प्राइस को नीचे सस्टेन कर पाया। फाइनली अपने ओपन प्राइस के आसपास क्लोज हो गया। मतलब मार्केट का ट्रेंड एक इंडिसिशन मोड में आ गया। और सिर्फ इस कैंडल को देखकर आप कह नहीं सकते कि प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है या नीचे, क्योंकि बायर्स और सेलर्स दोनों का प्राइस के ऊपर कंट्रोल सेम है। तो आपको अगर ये कैंडल चार्ट के ऊपर कंसोलिडेशन फेज में दिखाई दे तो इसके बेसिस पर कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढा नहीं जा सकता, क्योंकि ट्रेंड पहले से ही इंडिसिशन मोड में है, फिर एक इंडिसिशन कैंडल, तो इसका कोई रिलेवेंस नहीं है इस सिचुएशन में। इसमें आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढना है दो सिनारियो में। फर्स्ट, कुछ सेशन अप ट्रेंड में होने के बाद अगर ये कैंडल बन रहा है तब, सेकेंड कुछ सेशन अगर डाउन ट्रेंड में है फिर ये कैंडल बन रहा है तब। ये कैंडल अगर अप ट्रेंड में बनता है तो तब ये बेयरिश रिवर्सल को इंडिकेट करता है, और अगर ये डाउन ट्रेंड में बनता है तो तब ये बुलिश रिवर्सल को इंडिकेट करता है। क्योंकि ये एक इंडिसिशन कैंडल है तो कुछ कंफर्मेशन के बाद ही आपको इसे ट्रेड करना है। और कोई भी कैंडल को ट्रेड करने के लिए कोई फिक्स्ड रूल्स नहीं होता है। ये आप इफेक्टिवली ट्रेड तब कर पाओगे जब आप उस तरह कैंडल को बार-बार देखोगे और ट्रेड करोगे। लेकिन जब आप एक बिगिनर्स हो तब आपके लिए मुश्किल हो जाता है कि कोई सिस्टम बना के उसको प्रैक्टिस करना। तो इस कैंडल को प्रैक्टिस करने के लिए मैंने स्पिनिंग टॉप पैटर्न को कैसे ट्रेड किया जाता है उसके ऊपर जो video बनाया उसको एक बार देख लीजिए, क्योंकि स्पिनिंग टॉप और स्टैंडर्ड डोजी का फॉर्मेशन और साइकोलॉजी लगभग एक ही है। तो उस video का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। और जब आप टेक्निकल analysis को शुरू से सीख रहे हो तब आपका मेन फोकस रहना चाहिए candlestick pattern बनाने का पीछे जो बायर्स और सेलर्स का साइकोलॉजी है उसको समझना। फिर आप अपने आप ही प्रैक्टिस के साथ साथ कोई भी candlestick pattern को ट्रेड करने का एक बेहतर सिस्टम बना लोगे, क्योंकि दूसरे का सिस्टम में आप कभी भी ट्रेड नहीं कर पाओगे। आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा और अपना एक सिस्टम बनाना पड़ेगा एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने के लिए। मैं जो भी स्ट्रेटजी video में शेयर करता हूँ वो आपको कंसेप्ट समझाने के लिए और आप प्रैक्टिस कर पाए उसके ऊपर इसलिए, क्योंकि मैंने भी इसी तरह ही अपने ट्रेडिंग सिस्टम को सुधारा। आज भी मैं लगातार प्रैक्टिस करता हूँ और खुद को इम्प्रूव करता रहता हूँ। तो चलिए हमारा next pattern long leg doji उसको समझ लेते हैं। लॉन्ग लेग Doji का फॉर्मेशन स्टैंडर्ड Doji जैसा ही है, लेकिन इसका अपर और लोअर शैडो थोड़ा बड़ा होता है। बाकी सब फॉर्मेशन साइकोलॉजी स्टैंडर्ड Doji का तरह ही है और इसको भी आप spinning top कैंडल जैसा ही ट्रेड कर सकते हो। नेक्स्ट Doji पैटर्न है ड्रैगन फ्लाई Doji. ये Doji का लंबा लोअर शैडो रहता है और रियल बॉडी होता ही नहीं है या फिर छोटा सा रेड या ग्रीन रियल बॉडी रहता है और प्रैक्टिकली हल्का सा अपर शैडो भी रह सकता है। अभी ये कैंडल बनने का पीछे साइकोलॉजी को समझ लेते हैं। कैंडल ओपन होता है और सेलर्स ने प्राइस को नीचे लेके चला जाता है, लेकिन कैंडल क्लोज होने से पहले ही बायर्स ने प्राइस को ओपन प्राइस के आसपास लेके आ जाता है और क्लोज हो जाता है। और इस कैंडल बनने का पोजीशन के हिसाब से इसका इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है और ट्रेड किया जाता है। अगर ये अप ट्रेंड में बन रहा है तो इसका इंटरप्रिटेशन और trading style hanging man pattern जैसा होगा। Hanging man pattern video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से देख सकते हो। और अगर ये कैंडल डाउन ट्रेंड में बन रहा है तब इसका इंटरप्रिटेशन और ट्रेडिंग स्टाइल होगा Hammer पैटर्न जैसा, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और लास्ट Doji पैटर्न है ग्रेपस्टोन Doji. इसका लंबा अपर शैडो रहता है और रियल बॉडी होता ही नहीं है या फिर हल्का सा रेड या ग्रीन रियल बॉडी रहता है और इसमें हल्का सा लोअर शैडो भी रह सकता है। इस कैंडल का पोजीशन के हिसाब से इसका बनने का साइकोलॉजी और ट्रेडिंग स्टाइल डिसाइड किया जाता है। अगर ये डाउन ट्रेंड में बन रहा है तो इसको Inverted Hammer जैसा इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है और ट्रेड किया जाता है। Inverted Hammer कैंडल का video मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, क्योंकि सेम कंसेप्ट पे video बना चुका हूँ इसीलिए दोबारा रिपीट नहीं कर रहा हूँ, उसका लिंक मैं दे रहा हूँ। और इससे आपको ये भी पता चल रहा है कि किस किस कैंडल को एक ही जैसा इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है। और अगर ग्रेवस्टोन Doji अप ट्रेंड में बन रहा है तो उसे शूटिंग स्टार जैसा इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है और ट्रेड किया जाता है। Shooting star pattern का video भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो अभी तक आपने इस video में Doji पैटर्न का फोर टाइप्स को जान लिया। अभी आपको चार्ट ओपन करना है और अलग-अलग Doji कैंडल को ढूंढना है और उसमें आप देखिए कि Doji कैंडल बनने के बाद आगे का प्राइस एक्शन क्या रहा। और मैं आपको यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जितना भी Doji पैटर्न ढूंढ के निकालेंगे उसमें से जो आपको सबसे अच्छा लग रहा है उसको नोट कर लीजिए और इस video का कमेंट सेक्शन में आके आप लिख दीजिए कि उस Doji का नाम क्या है, किस स्टॉक या इंडेक्स में वो बन चुका है, किस डेट में वो बना हुआ है और किस टाइम फ्रेम का कैंडल में वो बना हुआ है। आपका स्क्रीन में एक फॉर्मेट आएगा, इस फॉर्मेट में आप लिख सकते हो, जैसे स्टॉक पर इंडेक्स नेम स्कॉट्स, Doji type dragon fly doji, date 26/10/2020, candle time frame 1 day. इसमें होगा क्या, जो भी व्यूअर्स इस video को देखेगा उनको प्रैक्टिस करने के लिए अलग-अलग टाइप का डोजी को बहुत ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा। आप अगर video को अपलोड होने के कुछ दिन बाद देख रहे हो तो एटलीस्ट किसी एक टाइप का डोजी अपने आप ढूंढिए और कमेंट में लिख दीजिए। फिर दूसरे का कमेंट्स को देखकर आप अलग-अलग डोजी पर प्रैक्टिस कर सकते हो। इसमें एक दूसरे का हेल्प होगा। सेल्फिश मत हो जाना और ऐसा मत समझना कि मुझे ढूंढने का जरूरत नहीं है, मैं कमेंट से ही देखकर प्रैक्टिस कर लेता हूँ। आप किसी को मदद करोगे तो ही आगे जाके आपको भी मदद मिलेगा। तो ठीक है, इतना टाइम मेरा बकबक सुनने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको अगर लगे कि इस video में एक लाइक किया जा सकता है तो एक लाइक जरूर कर देना, और आपको अगर लगे कि लाइक करने के जैसा नहीं है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। तो इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में।